हेलो दोस्तों, आज मैं बहुत ही अच्छी Vacancy के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं, जिसका नाम मध्य प्रदेश हाई कोर्ट सिविल जज की। इसमें दोस्तों दो सौ बावन पोस्टें हैं। इसका नोटिफिकेशन क्या है इस वीडियो में हम पूरा बताएंगे, आप ध्यान से देखिएगा ये वीडियो को। गूगल पे दोस्तों सबसे पहले सरकारी रिजल्ट टाइप करते हैं, उसके बाद सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम ऑप्शन वाले पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, M P S C M P H C Madhya Pradesh high court civil जज की निकली है। इसकी डेट दोस्तों मैं आप लोगों को 10-12 दिन पहले ये नोटिफिकेशन देने जा रहा हूँ। इसकी डेट 22/9/2020 से चालू होगी दोस्तों। फॉर्म भरने की डेट जो है 22/9, लास्ट डेट है 5/11/2020 तक। जनरल ओबीसी वालों के लिए फीस है ग्यारह सौ बाईस रुपये सोलह पैसे मात्र, और ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए सात सौ बाईस रुपये सोलह पैसे। लास्ट डेट है पाँच ग्यारह दो हज़ार बीस। टोटल पोस्टें हैं दो सौ बावन पोस्ट हैं। सिविल जज में जनरल की पोस्ट हैं एक सौ दो, ओबीसी की पोस्टें उनतीस, एससी की पोस्ट हैं तैंतीस, एसटी हैं अट्ठासी। एज लिमिट है मिनिमम कम से कम एज होनी चाहिए इक्कीस साल, मैक्सिमम पैंतीस साल, इसके बीच में ही एज होनी चाहिए, तभी आप MP high court civil जज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Qualification दोस्तों, bachelor degree in law LLB, degree in any recognised university से, किसी भी यूनिवर्सिटी से एलएलबी होना चाहिए। इसकी डेट जो है बाईस नौ दो हज़ार बीस से लेकर पाँच ग्यारह दो हज़ार बीस के बीच में आप फॉर्म भर सकते हैं। अप्लाई ऑनलाइन का लिंक बाईस नौ दो दो हज़ार बीस को ही ओपन होगा।
अभी हम मैं आप लोगों को क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे इसमें, इसका पाठ्यक्रम क्या होगा, सुधार की तिथि कब तक है, फीस कितनी जमा होगी, ये सभी के बारे में ये मैं डिटेल आपको बताऊंगा इस वीडियो में। ध्यान से देखिएगा वीडियो दोस्तों, जिससे कि आपको इसका नोटिफिकेशन समझ में आ जाए। फॉर्म भरने की प्रारंभिक डेट है 22 सितंबर 2020 दोपहर 12 बजे से चालू हो जाएगा मंगलवार को। अंतिम तिथि है 5 नवंबर 2020 को रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। आवेदन में किसी भी तरह का सुधार के लिए 10 नवंबर 2020 तक 12 बजे तक लागू रहेगा। ऑनलाइन प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा की तिथि अभी आई नहीं है। ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपका नोटिफिकेशन इसमें बताया गया है। पोर्टल शुल्क सहित परीक्षा शुल्क दी हुई है। आरक्षित अदर स्टेट वालों के लिए ग्यारह सौ बाईस रुपये सोलह पैसे मात्र, S C S T O B C वालों के लिए सात सौ बाईस रुपये सोलह पैसे मात्र। इसमें देखिएगा दोस्तों, सर्वप्रथम मध्य प्रदेश का मूल निवासी हो होना चाहिए। अगर मध्य प्रदेश का मूल निवासी है तो कम फीस लगेगी, मध्य प्रदेश का मूल निवासी नहीं है तो अधिक फीस लगेगी। आरक्षित वर्ग के लिए रिक्त पद हैं सोलह, एस सी के लिए, पिछड़ा वर्ग के लिए, अनुसूचित जाति के जनजाति के लिए कितनी पोस्टें हैं, इन सभी का विवरण इस वीडियो में बताया गया है। यह वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा।
ये जो Vacancy है MP high court में सिविल जज की है, जिसमें दो सौ बावन पोस्टें रिक्त स्थान खाली हैं। मध्य प्रदेश राज्य से बाहर के लिए क्या छूटें रहेंगी, कितनी कार फीस रहेगी, मध्य प्रदेश के अंदर यानी मध्य प्रदेश में रहने वाले व्यक्तियों के लिए क्या छूटें, क्या प्रावधान किए हैं। पद का नाम है सिविल न्यायाधीश वर्ग दो, प्रवेश स्तर। इनका वेतनमान चालीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये, टोटल चवालीस हज़ार सात सौ सत्तर रुपये। आवश्यक अर्हताएँ ये दी हुई हैं। मध्य प्रदेश का निवासी होना चाहिए, लॉ से स्नातक की डिग्री उपलब्ध होनी चाहिए, आयु एक जनवरी को इक्कीस वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो, किंतु पैंतीस वर्ष की आयु कंप्लीट न की हो। छूट के लिए मध्य प्रदेश मूल निवासी एस सी एस टी के छूट के लिए तीन वर्ष, मध्य प्रदेश सरकार श्रेणी तीन वर्ष की छूट, सभी में तीन वर्षों की छूट का प्रावधान किया गया है। इसमें निम्नलिखित मामले दिए हुए हैं। इसमें क्या कैसे परीक्षा स्थान अनुसूचित तथा अन्य के लिए प्रवेश पत्र कब अवेलेबल होगा, आवेदन फॉर्म किस प्रकार भरे जाएंगे, ये सभी का विवरण ध्यान से देखिएगा। ऑनलाइन फॉर्म आवेदन भरने के आदेश व विधि।
कृपया आवेदन फॉर्म सावधानीपूर्वक निर्देशों का निर्देशों को पढ़ के भरें, जिससे कि फॉर्म को भरते समय कोई असुविधा या फॉर्म भरने के उपरांत कोई त्रुटि ना हो। परीक्षा शुल्क का भुगतान ऑनलाइन के माध्यम से होगा। परीक्षा की योजना ये तीन स्तर पर विभाजित की गई है। ऑनलाइन प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार परीक्षा, तीन परीक्षाएँ होनी हैं। ये आपका Syllabus है, यानी पाठ्यक्रम किसमें से कितने नंबर का आएगा। अंग्रेजी ज्ञान से दस नंबर का, सामान्य ज्ञान दस नंबर, भारत का संविधान दस नंबर, सिविल प्रक्रिया पंद्रह नंबर। इस प्रकार से इन सभी का डेढ़ सौ प्रश्न पत्र रहेंगे। डेढ़ सौ प्रश्न में डेढ़ सौ अंक ही रहेंगे। ये आपके टोटल पंद्रह विषय का पाठ्यक्रम बनाया गया है। इसमें पंद्रह विषयों के पाठ्यक्रम को आप आप अभी से तैयार करना स्टार्ट कर दीजिए, जिससे कि जिससे कि पेपर देने पे आपको कोई कठिनाई ना हो। ऑनलाइन प्रारंभिक विषय परीक्षा प्रक्रिया, ये देखिएगा किस प्रकार से क्या लिखा हुआ। आप नोटिफिकेशन ध्यान से पढ़ लीजिएगा। प्रारंभिक परीक्षा का मूल्यांकन किस प्रकार से किया जाएगा, इसका विवरण इसमें है, ये देख लीजिएगा। आवश्यक सूचना, आवेदक को अपने चुने हुए परीक्षा केंद्र को परीक्षा शुरू होने के समय के एक घंटे तीस मिनट पूर्व कोविड नाइन्टीन कार्ड कॉल सेंटर किए गए समय को उपस्थित होना आवश्यक है। पेपर के डेढ़ घंटा पहले आपको उपस्थित होना पड़ेगा, जिससे कि आपको कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए कोरोना से बचाव के लिए डेढ़ घंटे पहले से आपकी जांच के उपरांत ही आपको परीक्षा कक्ष कक्ष में प्रवेश दिया जाएगा। मुख्य परीक्षा का अंक चार सौ अंक का होगा। प्रवेश प्रवेश पत्र, मुख्य परीक्षा का हेतु प्रवेश पत्र ऑनलाइन के माध्यम से W W W dot M P S C dot G O V dot in पर उपलब्ध कराए जाएंगे। प्रथम प्रश्न पत्र में रहेगा क्या क्या, ये सभी का भारत का संविधान, संपत्ति, निर्देशित सिविल प्रक्रिया, भारतीय संविधान। द्वितीय प्रश्न पत्र में लेख सामाजिक विषय पत्र तीस अंक का लेख विधि। तृतीय प्रश्न पत्र मध्य प्रदेश त्याग भारत साख भारतीय साक्त या प्रक्रिया संज्ञा अठारह उन्नीस सौ तिहत्तर। चतुर्थ प्रश्न पत्र में आरोपी की निर्णय, आदेश, सिविल लेखन आदि का विवरण दिया है। सभी प्रश्न पत्रों में प्रश्न के उत्तर एक ही भाषा हिंदी या इंग्लिश से आप दे सकते हैं। अगर आप इंग्लिश से देना चाहते हैं तो ऑल टू ऑल इंग्लिश भाषा का प्रयोग करिए, अन्यथा अगर हिंदी से आप देना चाहते हैं केवल हिंदी का भाषा का प्रयोग आप करिए, क्योंकि अगर आपने दोनों भाषा का प्रयोग किया तो आपके नंबर माइनस मार्किंग में चले जाएंगे। मुख्य परीक्षा का परिणाम, मुख्य परीक्षा का परिणाम किस प्रकार से कब निकलेगा। साक्षात्कार अंतिम चयन का आधार वाइवा होता, जो प्रत्यक्ष रूप से हमको उपस्थित होकर पूछे गए हर सवालों का जवाब देना पड़ता, उसको बोलते हैं साक्षात्कार या वाइवा भी बोलते हैं। परीक्षा संबंधी अन्य निर्देश दिया हुआ है। खंड स में परीक्षा संबंधी अन्य निर्देश, शुद्ध पत्र निर्देश, विशिष्टीकरण, यात्रा व्यय का भुगतान, आरक्षित वर्ग के लिए अभ्यर्थियों को ऑनलाइन प्रारंभिक परीक्षा साक्षात्कार में होने सम्मिलित किए जाएंगे। इस प्रकार से दोस्तों ये वीडियो, ये MP high court 22 सितंबर से 2020 से फॉर्म भरे जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू। चलिए किसी अन्य वीडियो के साथ आपसे।